Hello DAVians, welcome to a new class. अभी हम लोग Social Science पढ़ेंगे, chapter number 20, The Union Government, The Judiciary. आपके क्लास के हर सब्जेक्ट का वीडियो आपको DAV GURU पर मिल जाएगा। इसके लिए आप किसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइएगा, वहाँ पर आपको सारे PLAYLIST का लिंक मिलेगा, जिस पर क्लिक करके आप किसी भी चैप्टर का वीडियो देख सकते हैं। नाइन्थ और टेंथ के बच्चों के लिए मैंने एक अलग से चैनल बना दिया है, सिंपली वर्ड्स, आप इसको भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि फ्यूचर में भी हम लोग साथ में पढ़ सकें। तो चलिए ब्रेन मैपिंग के साथ चैप्टर की शुरुआत करते हैं। हमेशा की तरह सबसे पहले हमें इंट्रोडक्शन पार्ट देखना है, जिसमें कि तीन सब टॉपिक्स भी हैं। सबसे पहले हमें इंडिपेंडेंस ऑफ Judiciary के बारे में पढ़ना है, फिर टाइप्स ऑफ केसेस के बारे में, फिर, अ, नेक्स्ट सब टॉपिक है single united and integrated judicial system. उसके बाद नेक्स्ट हमारा मेन टॉपिक होगा सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया, इसके अंदर भी कुछ सब टॉपिक्स हैं, नहीं लिखे, जगह नहीं है। उसके बाद है powers and functions of supreme court, इसके अंदर भी कई सारे सब टॉपिक्स हैं। उसके बाद हाई कोर्ट, और सबसे अंतिम में हमें पढ़ना है powers and functions of high courts के बारे में। तो चलिए चैप्टर को समझना शुरू करते हैं। आराम से ईयरफोन लगाकर बैठ जाइए और पूरे चैप्टर को कहानी की तरह सुनिए। कहीं से भी क्वेश्चन पूछा जाएगा डेफिनेटली आप आंसर कर पाएंगे। पिछले दो चैप्टर्स में हमने Union Government के दो मेजर ऑर्गन्स के बारे में पढ़ लिया था, जिसमें कि एक था लेजिस्लेचर और दूसरा एग्जीक्यूटिव। हमने देखा था कि लेजिस्लेचर का काम होता है कानून बनाना, वहीं एग्जीक्यूटिव का काम होता है उनको इन्फोर्स करना, कानून को लागू करना। इस चैप्टर में हम लोग तीसरे ऑर्गन के बारे में पढ़ेंगे, डैट इज Judiciary, यानी कि न्यायपालिका। Judiciary का काम क्या होता है उसी के बारे में अच्छे से इस चैप्टर में हमें पढ़ना है। एक फेडरल गवर्नमेंट के लिए Judiciary का होना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। फेडरल गवर्नमेंट कहने का मतलब हुआ ऐसा गवर्नमेंट जो कि लेवल्स में काम करती है, जैसे कि हमारे देश में है। हमारे देश में सेंट्रल लेवल पर भी गवर्नमेंट काम करती है, उसके नीचे जितने स्टेट्स हैं उन स्टेट्स लेवल पर भी गवर्नमेंट काम करती है, और उसके नीचे डिस्ट्रिक्ट लेवल पर भी गवर्नमेंट काम करती है। इस तरह से अलग-अलग लेवल्स पर गवर्नमेंट काम करके पूरे देश को चलाती है। देश को बेहतर तरीके से चलाने के लिए Judiciary का होना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। Judiciary केवल डिस्प्यूट्स को रिजॉल्व नहीं करती है, केवल झगड़े नहीं सुलझाती है। इसके अलावा Judiciary को कॉन्स्टिट्यूशन का इंटरप्रेटर भी माना जाता है। मतलब हमारी न्यायपालिका ही कॉन्स्टिट्यूशन की व्याख्या करती है कि हमारे संविधान में जितनी बातें लिखी गई हैं उनका हमारे रियल लाइफ में क्या इम्प्लीकेशन होगा, उसको हमारे रियल लाइफ में कैसे अप्लाई किया जाएगा। जब भी कोई डिस्प्यूट होता है, किसी तरह का विवाद होता है, चाहे वो प्रॉपर्टी को लेकर झगड़ा हो या किसी के राइट्स का वायलेशन हो गया हो या किसी ने अपने पावर का मिसयूज़ कर लिया हो, अपने पावर का गलत इस्तेमाल कर लिया हो, किसी के साथ वायलेंस हो गया हो या किसी का एक्सप्लॉयटेशन किया गया हो या इसी तरह का कोई और भी इशू हुआ हो जो कि हमारे डे टू डे लाइफ में होते रहता है, तो उसके लिए हम कोर्ट ऑफ लॉ में जाते हैं जस्टिस के लिए, जहाँ पर हमें न्याय दिया जाता है। हमारे कोर्ट का काम होता है कि जो एग्रीव्ड पार्टी है, जो पीड़ित पार्टी है, जिसको न्याय चाहिए, जिसके साथ अन्याय हुआ है, उसको जस्टिस प्रोवाइड करना, उसको न्याय देना। Therefore a system of courts under an independent judiciary is the foundation of our democracy. इसलिए हम कह सकते हैं कि कोर्ट्स का एक सिस्टम जो कि इंडिपेंडेंट Judiciary के अंदर काम करती हो, ऐसा एक डेमोक्रेटिक कंट्री के लिए होना बहुत ज़रूरी है। इंडिपेंडेंट Judiciary कहने का मतलब क्या हुआ? देखिए, Judiciary जो होती है ना, एक इंडिपेंडेंट इंस्टीट्यूशन होती है। मतलब लेजिस्लेचर और एग्जीक्यूटिव, जो कि हमारी Union Government के बाकी दो ऑर्गन है, इन दोनों का इस पर कोई कंट्रोल नहीं होता है। ये पूरी तरह से इंडिपेंडेंट होती है। आगे बढ़ने से पहले एक छोटा सा इन्फॉर्मेशन आप लोग के लिए है कि अब हम लोग अनअकैडमी पर लाइव क्लास भी करते हैं, वो भी बिल्कुल फ्री में। आप इसके लिए मुझे सर्च कर लीजिएगा, मिकी मनी सर्च करेंगे तो मेरा आईडी मिल जाएगा, यहाँ से फॉलो कर लीजिएगा। उसके बाद जब भी हम लाइव आएंगे तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। फिलहाल हम आठ बजे नहीं, फिलहाल हम सिक्स थर्टी में डेली लाइव आते हैं, ढाई घंटे का क्लास चलता है। आप फॉलो कर लेंगे तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। अब देखिए हमारा टॉपिक भी वही है, इंडिपेंडेंस ऑफ Judiciary। इसके बारे में थोड़ा अच्छे से हमें बताया गया है। जस्टिस यानी कि न्याय केवल तभी पॉसिबल हो सकता है जब हमारी Judiciary इंडिपेंडेंट, इम्पार्शियल और अनबायस्ड हो। अगर Judiciary स्वतंत्र नहीं होगा, अगर वो किसी एक ही पार्टी का पक्ष लेने लगा, तब तो न्याय नहीं दिया जा सकता है। इसीलिए Judiciary का इंडिपेंडेंट, इम्पार्शियल और अनबायस्ड होना बहुत ज़रूरी होता है। हमारी Judiciary केवल नागरिकों के अधिकारों की रक्षा ही नहीं करती है, बल्कि और भी कई सारे मामलों को सुलझाती है। जैसे कि जितने भी सिविल केसेस होते हैं, क्रिमिनल केसेस होते हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर्स होते हैं, उन सभी को हमारी Judiciary ही सुलझाती है without any pressure from the executive और द लेजिस्लेचर। इन पर एग्जीक्यूटिव और लेजिस्लेचर का कोई प्रभाव नहीं रहता है। ये सब उन पर प्रेशर नहीं बना सकते हैं कि आप पार्टी ए के पक्ष में ही फैसला दीजिए या पार्टी बी के पक्ष में ही फैसला दीजिए। हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में कई सारे ऐसे प्रोविजंस हैं, कई सारे ऐसे प्रावधान हैं जो कि हमारी Judiciary को एक इंडिपेंडेंट ऑर्गन बनाती है, मतलब दूसरे पार्टी से स्वतंत्र बनाती है। इन पर हमारी लेजिस्लेचर का और एग्जीक्यूटिव का कोई प्रभाव नहीं रहता है। डू यू नो में कुछ ऐसे ही स्पेशल प्रोविजंस के बारे में बताया गया है जो कि हमारे Judiciary को इंडिपेंडेंट रखने में मदद करती है। जैसे कि हमारे जजेस को अपॉइंट किया जाता है on the basis of their qualification. जजेस का कभी भी इलेक्शन नहीं होता है। जैसे कि हमारे लेजिस्लेचर में इलेक्शन होता है लेजिस्लेचर के मेंबर्स के लिए, वैसे यहाँ पे इलेक्शन नहीं होता है। क्वालिफिकेशन के बेसिस पर जजेस चुने जाते हैं। सेकंड है, द जजेस can not be removed easily. जजेस को आसानी से हटाया नहीं जा सकता है। एक स्पेशल प्रोसीजर है उसके लिए जिसके थ्रू उनको हटाया जा सकता है और उस प्रोसीजर का नाम है इम्पीचमेंट। जैसे प्रेसिडेंट का इम्पीचमेंट होता है ना, उसी तरह जजेस का भी इम्पीचमेंट करना पड़ता है, तब उनको हटाया जा सकता है। जजेस को एडिक्वेट सैलरी दिया जाता है ताकि वो अपनी ज़रूरतों को पूरा कर सके और उनके सैलरी और अलाउंसेस को कभी भी कम नहीं किया जा सकता है उनके टेन्योर के दौरान। जब तक उनका कार्यकाल चल रहा है तो जो भी उनका सैलरी है वो बढ़ेगा ही, लेकिन घटेगा नहीं। And the tenure of the जजेस इज फिक्स्ड। हमारे जजेस का जो कार्यकाल होता है वो फिक्स्ड होता है। जैसे कि हमारे सी जे आई हैं, सी जे आई जो भी बनता है ना, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया जो भी बनता है, उनका उम्र जब तक पैंसठ साल नहीं हो जाता तब तक वो सी जे आई बने रहते हैं। हमारा नेक्स्ट टॉपिक है टाइप्स ऑफ केसेस। केसेस कितने तरह के होते हैं?
There are mainly two types of cases which are brought before the court. Court के सामने दो तरह के केस लाए जाते हैं। एक तरह का केस का नाम है सिविल केसेस और दूसरा है क्रिमिनल केसेस। सिविल केसेस के अंदर ऐसे डिस्प्यूट्स, ऐसे विवाद आते हैं जो कि प्रॉपर्टी को लेकर हो या मैरिज को लेकर हो, मनी को लेकर हो, रेंट को लेकर हो, परचेज ऑफ गुड्स को लेकर हो, इन सबको लेकर जो विवाद होता है, जो मैटर होता है, ये सब सिविल केसेस के अंदर आते हैं। इसके अलावा अगर किसी इंडिविजुअल के राइट्स का इन्फ्रिंजमेंट या वॉयलेशन हो जाता है, यानी कि अगर उनके अधिकारों का हनन हो जाता है, तो वो भी सिविल केसेस के अंडर ही आता है। There are civil laws to settle and decide civil cases. इनका निपटारा करने के लिए सिविल लॉज बने हुए हैं जिनके आधार पर इन केसों की सुनवाई की जाती है। और बात करें क्रिमिनल केसेस की, तो ये तो नाम से ही पता चल रहा है, जो काम क्रिमिनल वाला होता है, जैसे कि रॉबरी हो गया, मर्डर हो गया, cheating, harassment of women, beating, violence, kidnapping, ये सब जो केस होता है ना, ये सब क्रिमिनल केस कहलाता है। इसके अलावा टैक्स इवेजन का जो मामला होता है, यानी कि टैक्स चोरी, ये भी एक क्रिमिनल ऑफेंस ही है। यूजुअली क्रिमिनल केसेस की शुरुआत होती है एफआईआर लॉन्च होने के साथ। एफआईआर यानी कि फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट। अरे भाई, आज तक हमको लगता था कि इसका फुल फॉर्म होता है फर्स्ट इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट, लेकिन फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट होता है, याद रखिएगा। After investigation by the police the case is filed in the court. पहले पुलिस इन्वेस्टिगेशन करती है, जो भी केस रजिस्टर होता है, और उसके बाद उस केस को कोर्ट में फाइल किया जाता है, उसको कोर्ट ले जाया जाता है। अगर क्राइम प्रूव होता है तो एक्यूज़ को, यानी कि जो दोषी होता है उसको या तो जेल भेज दिया जाता है, या तो फाइन दे दिया जाता है, या कुछ केसेस में फ़ाइन भी ले लिया जाता है और जेल भी भेज दिया जाता है। एक डू यू नो यहाँ पर दिया गया है, इसमें बताया जा रहा है कि एफआईआर लॉन्च किया जाता है पुलिस के पास अबाउट अ क्रिमिनल ऑफेंस, अगर कोई क्रिमिनल ऑफेंस होता है तो। According to law whenever a person informs the police about an offence, जब कोई पर्सन किसी ऑफेंस को रिपोर्ट करता है, it is compulsory for the police, police के लिए कंपलसरी होता है उसको रजिस्टर करना, एक एफआईआर के तौर पर उसको रजिस्टर करना पुलिस के लिए कंपलसरी होता है, लेकिन कुछ केसेस में पुलिस नहीं करती है, इसलिए हमको हंसी आ रहा है। एक नोट करने वाली बात यहाँ पर यह है कि कोई भी आदमी अगर ऑफेंस के बारे में जानता है तो वो जाकर पुलिस के पास एफआईआर रजिस्टर करवा सकता है। ऐसा ज़रूरी नहीं कि केवल क्राइम का विक्टिम ही एफआईआर रजिस्टर करवाएगा। फॉर एग्जाम्पल, मान लीजिए आपके साथ मारपीट हो गया, आपको कोई कूट के चले गया। अब ज़रूरी नहीं है कि आप ही जाकर एफआईआर रजिस्टर करवाएंगे तो एफआईआर रजिस्टर होगा, नहीं, आपका अगर कोई दोस्त है तो वो भी आपके बिहाफ में एफआईआर रजिस्टर करवा सकता है। हमारा नेक्स्ट सब टॉपिक है single unified and integrated judicial system. Single unified and integrated, ये हमारे जुडिशियल सिस्टम का एक बहुत ही यूनिक फीचर है। इसका मतलब हमारे चैट जीपीटी देवता ज़्यादा बेहतर तरीके से समझा पाएंगे। सिंगल यूनिफाइड एंड इंटीग्रेटेड का मतलब होता है having all courts and legal entities working together seamlessly Under one system to make the legal processes smoother and more organised. Single unified और इंटीग्रेटेड होने का मतलब ये हुआ कि सभी कोर्ट्स और जितने भी लीगल एंटिटीज़ हैं वो सभी एक साथ सीमलेसली बिना किसी फ्रिक्शन के काम कर सकें और जितने भी लीगल प्रोसेसेस है वो स्मूथ और ऑर्गेनाइज तरीके से चल सके। वही यहाँ पर बताया गया है कि हमारे फेडरल डेमोक्रेटिक सेटअप का एक यूनिक फीचर ये है कि हमारे पास एक single unified and integrated judicial system है जो कि पूरे देश में काम करती है। हमारे Judiciary को ये पावर दिया गया है कि ये पूरे देश के जुडिशियल सिस्टम को सुपरवाइज और कंट्रोल कर सकती है। ये सुनिश्चित करती है कि सबको जस्टिस मिल सके, सबको न्याय दिया जा सके। Supreme Court at the apex, Supreme Court सबसे शिखर पर है, सबसे ऊपर है, जो कि हाईएस्ट जुडिशियल अथॉरिटी है। उसके नीचे हाई कोर्ट्स आते हैं जो कि हर स्टेट में होते हैं, और उसके नीचे सब ऑर्डिनेट कोर्ट्स आते हैं जो कि हर डिस्ट्रिक्ट में होते हैं। सब ऑर्डिनेट कोर्ट्स के नीचे भी एक कोर्ट आता है जिसको कहते हैं कोर्ट ऑफ मजिस्ट्रेट। इसीलिए कोर्ट ऑफ मजिस्ट्रेट को lowest court of judicial hierarchical कहा जाता है। The lower courts are controlled and supervised by the high courts. बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, इसका मतलब समझिए, जितने भी लोअर कोर्ट्स होते हैं वो उसके ऊपर वाले कोर्ट्स के द्वारा कंट्रोल और सुपरवाइज किए जाते हैं। एग्जाम्पल के लिए कोर्ट ऑफ मजिस्ट्रेट को कंट्रोल और सुपरवाइज करता है सबऑर्डिनेट कोर्ट, इसको कंट्रोल और सुपरवाइज करता है हाई कोर्ट, और हाई कोर्ट को कंट्रोल और सुपरवाइज करता है सुप्रीम कोर्ट। लोअर कोर्ट में दिए गए जजमेंट को हायर कोर्ट में चैलेंज किया जा सकता है। मान लीजिए कि सब ऑर्डिनेट कोर्ट में कोई फैसला सुनाया गया जिससे आप संतुष्ट नहीं है तो आप उसके खिलाफ हायर कोर्ट में अपील कर सकते हैं, और अगर हायर कोर्ट में फैसला सुनाया गया है तो आप इसके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में अपील कर सकते हैं। Similarly an individual can go to Supreme Court of India to appeal against the judgment of high court. वही तो बताया यहाँ पे कि अगर हाई कोर्ट में कोई जजमेंट सुनाया गया जिससे आप संतुष्ट नहीं है तो आप सुप्रीम कोर्ट में अपील कर सकते हैं। The Constitution of India says that the law declared by Supreme Court shall be binding on all courts within the territory of India. इसका मतलब ये हुआ कि Supreme Court of India law को लेकर, कानून को लेकर जो भी इंटरप्रिटेशन करती है या जो भी डिसीजन लेती है वो पूरे देश में मान्य होगा। जितना भी इंडिया के टेरिटरी के अंदर जितने भी कोर्ट्स आते हैं सबको वो मानना पड़ेगा। यहाँ पर देखिए इंडियन जुडिशियल सिस्टम का एक फ्लो चार्ट दिया गया, आपके बुक में भी होगा। सबसे एपेक्स पर, सबसे टॉप पर आता है सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया, उसके नीचे आते हैं हाई कोर्ट्स जो कि अलग-अलग स्टेट्स में होते हैं, और उसके नीचे आते हैं सब ऑर्डिनेट कोर्ट्स या जिसको लोअर कोर्ट्स कहा जाता है, जो कि अलग-अलग डिस्ट्रिक्ट्स में होते हैं। ये दो टाइप के होते हैं, एक होता है सिविल कोर्ट और एक होता है क्रिमिनल कोर्ट। दो तरह के केसेस के लिए सिविल कोर्ट में डिस्ट्रिक्ट जज बैठते हैं या एडिशनल डिस्ट्रिक्ट जज बैठते हैं, और क्रिमिनल कोर्ट्स में सेशन जज बैठते हैं या एडिशनल सेशन जज बैठते, बैठते हैं। इसके नीचे आता है court of the subordinate civil जज फर्स्ट क्लास और उसके नीचे आता है मुंसिफ, कोर्ट ऑफ सब जज सेकंड क्लास। उसी तरह इसमें भी कई सारे लेवल्स हैं, आप इसको रीड कर लीजिएगा एक बार, जितना याद हो सके उतना कर लीजिएगा। ज़्यादा यहीं तक इंपॉर्टेंट होता है, अधिकतर इतना ही एग्जाम में पूछा जाता है। तो फाइनली हमने यहाँ तक के सभी टॉपिक्स को कंप्लीट कर लिया, इंट्रोडक्शन पार्ट ख़त्म। नेक्स्ट क्लास यानी कि पार्ट टू में हम लोग ये सब पढ़ेंगे, supreme court of India and powers and function of supreme court. और तीसरे पार्ट में हम लोग पढ़ेंगे high court and power and function of high court के बारे में। अनअकैडमी पर मुझे सर्च करके फॉलो जरूर कर लीजिएगा, वहाँ पर लाइव क्लास में बहुत मज़ा आएगा आपको। आइए सिक्स थर्टी में डेली हम लोग लाइव आते हैं। लेफ्ट साइड में क्लिक करके आप Social Science का PLAYLIST ओपन कर सकते हैं, वहाँ पर आपको एक लाइन से हर चैप्टर का वीडियो मिल जाएगा। और अगले क्लास का वीडियो देखने के लिए राइट साइड में क्लिक कर सकते हैं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली क्लास में बहुत सारे नए टॉपिक्स के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए और अच्छे से पढ़ाई करते रहिए।